तो HTML के इस tutorial में आज मैं आपको एट्रीब्यूट्स के बारे में बताऊंगा। तो बेसिकली HTML के अंदर जो एट्रीब्यूट्स होते हैं वो हम क्यों यूज़ करते हैं और कैसे यूज़ करते हैं, क्या सिंटैक्स होता है वगैरह सब आज आप जानोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैंने एक बॉयलर प्लेट लिखी है HTML की। अगर आप स्टार्टिंग से मेरी वीडियो देख रहे हो तो आपको मालूम होगा कि बॉयलर प्लेट किस क्या होती है और किस तरह से हम उसको लिखते हैं, और उसका शॉर्ट फॉर्म भी मैंने बताया था। अगर आपने नहीं देखा है तो आप पहली वीडियो वाली वीडियो भी देख सकते हो, ठीक है। तो ये आप देख रहे हो यहाँ पर लिखा है डॉक टाइप HTML और HTML लिखा है, और यहाँ पर HTML close किया है, और यहाँ पर हेड लिखा है, और यहाँ पर हेड क्लोज किया और हेड के अंदर जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है वो दी गई है। और यहाँ से बॉडी पार्ट स्टार्ट होता है। मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो भी आप बॉडी के अंदर लिखोगे वो वैल्यू, वो जो वो जो भी जितना भी कंटेंट है वो आपको ब्राउज़र पे दिखाई देगा। यानी कि जो भी आपको वेबसाइट के ब्राउज़र, यानी कि जो भी आपको दिखाना है यूज़र को, क्लाइंट को, तो आपको वो सारी चीज़ें बॉडी के अंदर लिखनी है। जो कुछ भी आप बॉडी के अंदर लिखोगे वो आपको ब्राउज़र पे दिखाई देगा, एक्सेप्ट कमेंट को छोड़ के। कमेंट आपको सिर्फ रेफरेंस देने के लिए या कोई आ, कोई भी टैग अगर आपको हाईलाइट करना है तो आप वो कमेंट से आप कर सकते हो। बट जो कमेंट रहता है ना, वो आपको वो आपको ब्राउज़र पे नहीं दिखता है, वो सिर्फ रेफरेंस के लिए होता है, जो भी डेवलपर कोड कर रहा है उसके लिए। तो आज मैं आपको एट्रीब्यूट्स बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कि मैंने पहले से लिख के रखा है, ठीक, ताकि मुझे वापस से लिखना ना पड़े, यानी कि टाइम वेस्ट ना हो। जो भी लिखा है मैं आपको समझा दूंगा अच्छे से और आप समझ जाओगे। तो यहाँ पर लिखा है HTML attributes provide additional information about HTML element. इसका मतलब क्या है, जो HTML attribute होता है वो प्रोवाइड करता है एडिशनल इन्फॉर्मेशन, किसकी, HTML element की। अब एलिमेंट क्या होता है ये भी मैंने पहले वीडियो में बता चुका हूँ, इस पर भी सेपरेट वीडियो मैंने बनाई है, आप प्लीज़ प्लेलिस्ट एक्सेस कर लो, उसमें आपको सारी वीडियोस मिल जाएगी। एलिमेंट्स मैंने बताया है, टैग के बारे में बताया है, टैग क्या होते हैं, एलिमेंट क्या होते हैं, हर एक के लिए एक एक वीडियो बनाई है, तो आप वो वीडियो देख लीजिए। तो एट्रीब्यूट एडिशनल इन्फॉर्मेशन देता है एक HTML element की। और अब बात करते हैं, आगे देखते हैं HTML attribute क्या होता है। All HTML element can have attribute, यानी कि जितने भी HTML के एलिमेंट हैं। अब एक बार वापस से बता देता हूँ एलिमेंट क्या होता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि एंकर टैग लिखा है और यहाँ पर एक एंकर टैग क्लोज हुआ है, इतना आपको क्लियर है। तो ये जो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पर ख़त्म हो रहा है, इसको पूरे को हम बोलते हैं HTML का एक एलिमेंट, ठीक है। क्लियर हुआ एलिमेंट क्या है। तो वही उसकी जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे दे वो होता है एट्रीब्यूट। किसी HTML element की कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे दे उसे बोलते हैं एट्रीब्यूट।
यहाँ पर लिखा है all H T M L element can have attribute, ठीक है। Attribute provide additional information about element, okay. Attributes are always specified in the start tag. अब इसमें क्या बोल रहा है, एलिमेंट के अंदर दो टैग होते हैं, एक होता है स्टार्ट टैग, एक होता है एंड टैग। एंड टैग को हम फॉरवर्ड स्लैश से बंद करते हैं, इतना आपको क्लियर है। तो अभी हम एट्रीब्यूट कहाँ पर यूज़ करेंगे, तो एट्रीब्यूट हम जो स्टार्टिंग का जो टैग होता है उसके अंदर हम यूज़ करते हैं, एंड वाले जो टैग होता है उसमें हम यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। तो एट्रीब्यूट आपको ऑलवेज स्टार्ट टैग के अंदर यूज़ करना है। नेक्स्ट है attribute usually come in name value pair like name हो गया वैल्यू। तो इस तरह से आप एट्रीब्यूट्स लिखोगे, यानी कि जो भी आपको वैल्यू देनी है तो उसका पहले आपको वो लिखना है कि वो चीज़ क्या है, ठीक है। अभी आपको आगे क्लियर होगा। द जैसे कि आप एक एच रेफ एट्रीब्यूट यूज़ कर रहे हो, अब ये एच रेफ एट्रीब्यूट क्या है देखिए, द एंकर टैग, ये जो ए दिख रहा है उसको हम एंकर टैग बोलते हैं, जो कि एक लिंक देने के काम में आता है एच टी एम एल के अंदर। The anchor tag defines a hyperlink, ये एक हाइपरलिंक डिफाइन करता है। The href attribute specifies the U R L of the page the link goes to, यानी कि जो एच रेफ एट्रीब्यूट है वो स्पेसिफाइज करता है एक यू आर एल को। अगर आप अगर उस यू आर एल पे आप क्लिक करोगे तो आप उस पर्टिकुलर पेज पे पहुंच जाओगे वेबसाइट के, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एंकर टैग एक स्टार्ट हुआ यहाँ पर, यहाँ तक, और यहाँ पर एंकर टैग क्लोज हुआ, और उसके अंदर जो एंकर टैग एलिमेंट है उसका एलिमेंट कंटेंट है। इतना क्लियर है। अब ये जो आप देख रहे हो H ref equals to H T T P S dot W W dot Deepak Jadiwal dot com, यह है एट्रीब्यूट की वैल्यू और यह है एट्रीब्यूट का नाम। ये जो एच रेफ है इसको हम बोलते हैं एट्रीब्यूट, ठीक है। तो ये जो एच रेफ है ये हमें एंकर टैग, ये जो एंकर एलिमेंट है उसकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा है, ठीक है। अगर आप एंकर टैग के अंदर ये जो एच रेफ और ये लिंक डालोगे तो आप उस पर्टिकुलर पेज पे पहुंच जाओगे, ठीक है। तो ये जो एंकर टैग है इसकी एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हमें क्या मिल गई, ये लिंक मिल गई, ठीक है। इसी को हम बोलेंगे एट्रीब्यूट। और ये जो एच रेफ है ये हो गया एट्रीब्यूट का नेम, और ये जो लिंक है ये हो गई एट्रीब्यूट की वैल्यू। क्लियर हो गया। चलिए इमेज वाले एट्रीब्यूट से समझ लेते हैं। So sorry, the image tag is use to embed an image in H T M L page. इतना आपको क्लियर है, यानी कि जो इमेज टैग है वो हम यूज़ करते हैं हमारे एच टी एम एल के अंदर इमेज को इम्बेड करने के लिए, यानी कि यूज़ करने के लिए। The S R C attribute specifies the path to the image to be display. ये जो एस आर सी है इसको हम सोर्स भी बोल सकते हैं। तो ये जो एट्रीब्यूट है वो इससे स्पेसिफाई करता है जो भी आप इमेज यूज़ करोगे उस इमेज का पाथ। अब पाथ क्या होता है? पाथ आप इस तरह से समझ सकते हो, कोई भी आप इमेज यूज़ कर रहे हो तो वो जो इमेज है उसकी डिटेल, यानी कि वो इमेज कहाँ पर स्टोर है, सी ड्राइव में स्टोर है, डी ड्राइव में स्टोर है, या आपके एच टी एम एल के फोल्डर के अंदर वो सेव है। तो ये स्पेसिफाई करता है कि आपकी जो इमेज है वो कहाँ से आ रही है, ठीक है। तो डिटेल देता है एस आर सी एट्रीब्यूट कोई भी एक इमेज की जो कि आपको डिस्प्ले करवानी है। इसको हम किस तरह से यूज़ करेंगे, एट्रीब्यूट स्टार्ट किया, ठीक है, इमेज, यहाँ पर लिखा S R C, S R C यानी कि एट्रीब्यूट का नाम, और यहाँ पर हमें वैल्यू देनी है एट्रीब्यूट की, तो यहाँ पर आ जाएगा इमेज का कोई भी डिटेल, यानी कि कोई भी आप इमेज यूज़ कर रहे हो तो उस इमेज का पाथ यानी कि डिटेल आपको यहाँ पर फिल करनी है, ठीक है। तो ये हो गया एक इमेज एलिमेंट, और ये है इमेज एलिमेंट का एट्रीब्यूट जो कि हमें इन्फॉर्मेशन दे रहा है एक्स्ट्रा। तो ये है एट्रीब्यूट बेसिकली, I hope आपको समझा होगा, ठीक है। चलिए।